जय हिंद friends, I am Shubham, welcome to my YouTube channel SM STUDY GURU. UPSSSC LOWER PCS 2019 का एग्ज़ाम 30 सितंबर व 1 अक्टूबर को चार पालियों में समाप्त हुआ। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 30 सितंबर इवनिंग शिफ्ट के Maths सेशन की। इन सभी जो पेपर हुए हैं उनके PDF हमारे telegram चैनल से मिल जाएंगे। आप लोग हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप लोग ये वीडियो देखने के बाद क्वेश्चन मिलाइए और अपने अपने आंसर ज़रूर कमेंट करिए कि आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ like share करना बिल्कुल ना भूलें। ये जो वीडियो है वो 30 सितंबर इवनिंग शिफ्ट के पेपर का एनालिसिस है Maths सेक्शन का। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। पहला क्वेश्चन है, मान लें ए एक अभाज्य संख्या है और बी एक भाज्य संख्या है, तो इस तरह A plus B, A plus B बराबर दे रखा है 240 और इनमें ए और बी का जो समावर्तक मतलब एलसीएम, एलसीएम दे रखा है 4199। जब 4199 इनका एलसीएम दे रखा है, इसका मतलब कि इन दोनों में से जो बी और ए में से जो ए है वो हमारा प्राइम नंबर है और बी हमारा नॉर्मल, तो बी भाज्य संख्या है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से हमको ए प्लस बी बराबर 240 दे रखा है। देखिए यहाँ से ए प्लस बी बराबर 240 नहीं हो रहा है, इसलिए ऑप्शन बी कट जाएगा और हमको इन दोनों का लघुत्तम समावर्तक निकालना है, तो 4199 आ रहा है। तो यहाँ से देखिए इसका एक ए वाले का जो गुणा करेंगे ए का, तो इसमें सत्तर है दो सौ सत्रह, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 19 और 221। जब 221 का फैक्टर करेंगे तो 13 और 17, तो ये देखिए 221 भाज्य संख्या नहीं है और 19 अभाज्य संख्या भी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पहले का सी, 76 का आंसर सही हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला है निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी शांत दशमलव संख्या है? तो शांत दशमलव संख्या है 1/2। 1/2 को जब भाग देंगे तो 0.5, यहाँ पर ये स्टॉप हो जा रहे हैं। लेकिन अगर आप कोई और देके देखेंगे, जैसे जनरली 2/3 से दे रहे हैं, 2/3 से देंगे दो छंग तीन छंग अठारह, फिर छः छः छः, इस टाइप से ये सीरीज चलती रहेगी, ये कभी रुकेगा नहीं। बोल रहा है शांत दशमलव, तो शांत दशमलव सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है नल, एक नल एक किसी टंकी को 18 मिनट में, ए जो नल है वो 18 मिनट में, बी 36 मिनट में और सी उसे 54 मिनट में भर सकता है। तो इनका देखिए एलसीएम कितना हो जाएगा 108। ये टोटल काम हो गया। तो एक, एक कर रहा है 18 काम, 18 मिनट में 108 काम, तो एक मिनट में करेगा 6। बी 36 मिनट में कर रहा है 108 काम, तो एक मिनट में करेगा 3। और सी 54 मिनट में 108 काम कर रहा है तो एक मिनट में कितना करेगा, एक मिनट करेगा 2। तो यहाँ से देखिए क्या बोल रहा है, ए को खोला गया तो पहले फर्स्ट जो टाइम होगा फर्स्ट मिनट में, फर्स्ट मिनट में ए को खोला गया तो ए कितना एक मिनट में भर देगा 6।
फिर बोला है एक मिनट के बाद बी को खोला गया तो ए और बी दोनों खुलेंगे चलेंगे। अब वो चार मिनट तक चलेंगे तो चार मिनट में देखिए ए और बी का एक एक मिनट का काम हो जाएगा छः और तीन नौ, और चार मिनट तक चलेंगे तो नौ चौकू छत्तीस, तो टोटल काम कितना कंप्लीट हो गया छत्तीस और छः बयालीस। अब टोटल काम था कितना एक सौ आठ, एक सौ आठ काम में से बयालीस काम कंप्लीट हो गया तो बचा काम कितना छियासठ। अब छियासठ कौन करेगा, छियासठ तीनों करेंगे तो छः तीन नौ दो ग्यारह, तीनों की इफिशियंसी मिला के ग्यारह, छियासठ काम कितनी देर में हो जाएगा छः घंटे में। तो छः घंटे यहाँ लग रहे, छः घंटे और चार घंटे और एक, छः चार दस और एक ग्यारह, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ग्यारह मिनट। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीनों को जोड़ना था, केवल ये नहीं बताना था कि कार्य कितने समय समाप्त, टोटल काम बताना था कितने समय में समाप्त हुआ। तो छः घंटे ये, और छः मिनट ये, चार मिनट ये और एक मिनट ये, तो छः और पाँच ग्यारह मिनट टोटल इसका सही आंसर हो जाएगा ग्यारह मिनट। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला रीमू और अलका की वर्तमान आयु का अनुपात जो दे रखा है वो तीन अनुपात दो दे रखा है, तो बीस वर्ष पहले निम्नलिखित में से कौन सा उनकी आयु का अनुपात नहीं होगा। तो अगर हम ऑप्शन डी चेक करेंगे तो यहाँ से देखिए, और यहाँ से three x upon two x, अगर इसमें बीस साल पहले तो बीस माइनस कर देंगे दोनों में, बराबर अगर नौ बटे पाँच रखेंगे तो एक्स की जो वैल्यू आ रही है वो पी वाई क्यू के फॉर्म में आ रही है। इसका मतलब है कि यो एक पूर्ण संख्या नहीं आ रही, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, उसका आयु का अनुपात नहीं हो सकता, तो आयु का अनुपात नहीं हो सकता नाइन इस टू फाइव। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला राम की कार्य क्षमता, राम की कार्य क्षमता रहीम की कार्य क्षमता से, तो रहीम की कार्य क्षमता से दो गुना है, अगर इसकी एक है रहीम की तो राम की हो जाएगी दो। बोल रहा है राम किसी कार्य को छः दिन में पूरा करता है, अगर कार्य क्षमता दो है छः दिन में काम तो टोटल काम कितना हो जाएगा बारह। वो बोला रहीम उसी कार्य को, तो रहीम कितने कार्य को बारह काम को कितने दिन में करेंगे, एक दिन में एक करते हैं तो बारह काम कितने दिन में करेंगे बारह दिन में, तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी बारह दिन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से देखिए बोल रहा है sine A minus cos A बराबर तीन बटे पाँच, तो साइन ए कॉस ए पूछ रहा है, तो यहाँ से देखिए अगर साइन ए को हम एक्स लिख ले रहे हैं और कॉस ए को वाई, तो एक्स माइनस वाई बराबर दे रखा है तीन बटे पाँच और एक्स वाई की वैल्यू पूछ रहा है, तो यहाँ से स्क्वायर कर देंगे इन दोनों तरफ, स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा x square plus y square minus का two x y equal to हो जाएगा नौ बटे पच्चीस। यहाँ से देखिए x square plus y square मतलब sine square alpha plus cos square alpha, ये हो जाता है वन, तो ये हो जाएगा वन। यहाँ से देखिए जब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो one minus two x y बराबर हो जाएगा नौ बटे पच्चीस, नौ बटे पच्चीस इधर आ जाएंगे तो वन माइनस नौ बटे पच्चीस बराबर हो जाएगा, ये इधर चले जाएंगे माइनस का टू एक्स वाई तो हो जाएंगे उधर जाके टू एक्स प्लस का टू एक्स वाई, तो टू एक्स वाई बराबर हो गया। यहाँ से इसको कॉमन ले लेंगे तो पच्चीस ऊपर पच्चीस माइनस नौ हो जाएगा, तो पच्चीस माइनस नौ कितना होता है सोलह बटे पच्चीस बराबर कितना दे रखा है टू एक्स वाई, और एक्स वाई बराबर हमको निकालना है तो एक्स वाई बराबर दो से इसको काट दिए आठ, आठ बटे पच्चीस, तो एक्स वाई बराबर आ जाएगा आठ बटे पच्चीस, तो एक्स वाई मतलब साइन ए और कॉस ए, कॉस ए बराबर हो जाएगा आठ बटे पच्चीस, तो इक्यासी का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब एक संख्या ए में बीस परसेंट की, मान लीजिए कोई संख्या है सौ, सौ में बीस परसेंट की वृद्धि करिए, मान लीजिए एक सौ बीस हो गई, बोल रहा है, और फिर वह बीस कम हो जाती है तो हमें एक सौ साठ प्राप्त होती है। अगर बीस कम ना होती तो हमें कितनी प्राप्त होती, एक सौ अस्सी। तो यहाँ से एक सौ बीस परसेंट की वैल्यू आ गई एक सौ अस्सी, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हो जाएगी डेढ़ सौ। तो डेढ़ सौ वो संख्या है। अब बोल रहा है उस डेढ़ सौ संख्या में बीस परसेंट की कमी करी जाती है। अगर बीस परसेंट किसमें कमी करेंगे तो एक सौ कितना हो जाएगा इसका, बीस परसेंट की कमी करेंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस, मतलब तीस कम हो जाएगा, पंद्रह दूनी तीस कम हो जाएगा तो हो जाएगा एक सौ बीस, और बीस की वृद्धि कर दिया तो एक सौ बीस और बीस एक सौ चालीस, तो हमें क्या प्राप्त होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बयासी का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बोल रहा है पाँच मीटर, पाँच मीटर कपड़ा बेचने के दौरान अर्जित लाभ उसे दो मीटर क्रय मूल्य के बराबर होता है, तो दो मीटर क्रय मूल्य के बराबर होता है तो दो बटे पाँच इंटू सौ कर देंगे सीधे सीधे, यहाँ से आंसर आ जाएगा, दो से इसको काट दीजिए, बीस, बीस दूनी चालीस परसेंट, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा एट्टी थ्री का ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ यहाँ देखिए क्या बोल रहा है, निम्नलिखित को हल करना है। तो यहाँ देखिए ऊपर करते हैं, इस वाले को ऊपर करेंगे हल, तो देखिए बड़ा कर लेते हैं थोड़ा। यहाँ जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा दस माइनस पाँच और अंदर का दस पाँच पंद्रह, तो माइनस का पंद्रह भागे पाँच। नीचे देखिए तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा प्लस का फाइव और माइनस, यहाँ देखिए अंदर माइनस का फाइव आएगा, माइनस जब बाहर आ जाएगा तो हो जाएगा प्लस का फाइव भाग पाँच। जब इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच में से माइन पंद्रह जाएगा माइनस का दस और बाहर है माइनस, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ऊपर हो जाएगा दस प्लस दस भागे पाँच, ये ऊपर है और ये नीचे है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच से इसमें भाग देंगे तो दो बार जाएगा, तो दस और दो बारह, ऊपर बारह बच रहा है, नीचे देखिए पाँच से इसमें भाग देंगे तो एक बार जाएगा, पाँच और एक छः, तो छः दूनी बारह, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक सौ नौ का बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है निम्नलिखित को हल करें। तो देखिए निम्नलिखित को हल करना है तो यहाँ से देखिए zero point zero zero nine upon zero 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 point nine. तो यहाँ से देखिए अगर आपको कन्फ्यूज़न ना हुआ अगर तो क्या करिएगा, ऊपर से पॉइंट हटाइए। देखिए कितने अंकों में लगा था, एक दो तीन, तो नीचे तीन जीरो लगा दीजिए, और यहाँ से जब पॉइंट हटाएंगे तो एक अंक बाद लगा तो ऊपर एक जीरो बढ़ा दीजिए। देखिए यहाँ नौ बचा, यहाँ नौ बचा, इसको काट दीजिए, इस जीरो से ये जीरो काट दीजिए, तो आ गया एक बटा सौ। एक बटे सौ को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट जीरो वन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा point zero one, zero point zero one, एक सौ, एक सौ दस का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्रमांगत तीन विषम संख्याओं का योग दे रखा है, वो जो योग है उनका वो इन संख्याओं में से पहली संख्या की तुलना में छत्तीस अधिक है। मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड का जो योग दे रखा है वो पहली संख्या से छत्तीस अधिक है। तो यहाँ से अगर इसको ऐस काट देंगे तो सेकंड प्लस थर्ड की जो वैल्यू हमको पता लग जाएगी वो हो जाएगी छत्तीस, और क्रमांगत है मतलब एक के बाद एक। तो अगर पंद्रह और सत्रह देखें सत्रह और पंद्रह का योग कितना हो रहा है? बत्तीस, इसका मतलब ये नहीं होगा, तो सत्रह और उन्नीस, सत्रह उन्नीस हो जा रही छत्तीस, इसका मतलब यही सेकंड और थर्ड संख्या है, तो फर्स्ट सेकंड और थर्ड संख्या, तो सत्रह और उन्नीस, तो पहली संख्या हो जाएगी पंद्रह। पूछ कौन सी रहा है? मध्य वाली संख्या, तो मध्य वाली संख्या है सत्रह, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एक सौ ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन बी। बोल रहा है दस संख्याओं का औसत अगर है छः, तो यदि प्रत्येक संख्या को बारह से गुणा कर दिया जाए तो औसत क्या हो जाएगा? तो अगर संख्याओं में अगर गुणा करेंगे बारह से तो औसत में भी गुणा हो जाएगा उसी पर्टिकुलर संख्या से। तो अगर छः औसत है तो बारह से गुणा कर रहे हैं संख्याओं में, तो बारह से गुणा करना पड़ेगा हमको औसत में भी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहत्तर, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं एक सौ तेरह, तो यहाँ पे भी वही सेम सिचुएशन बन रही, तो यहाँ पे देखिए एक सौ चवालीस, नीचे देखिए zero point one four four है, यहाँ से पॉइंट हटाया तो तीन अंकों बाद लगा तो ऊपर तीन जीरो बढ़ा देंगे, और यहाँ देखिए चौदह दशमलव चार, यहाँ पर अगर ये पॉइंट हटाएंगे तो एक अंक बाद लगा तो यहाँ पर नीचे एक ज़ीरो बढ़ा देंगे। अब देखिए इस एक सौ चवालीस से ये कट गया, ये इस एक्स को इधर ले आएंगे और इस एक हज़ार को नीचे ले जाएंगे, तो यहाँ से हो जाएगा एक्स बराबर, एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ चवालीस बटे नीचे देख पहले से तीन जीरो तो ये है और एक जीरो पहले से था तो चार जीरो, तो चार अंकों बाद दशमलव लग जाएगा, चार अंकों पहले। तो यहाँ से देखिए हो जाएगा इसका सही answer zero point zero one four four. देखिए किस ऑप्शन में है, zero point zero one four four, option A इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है अर्जुन, अर्जुन विक्रम और विजय, अर्जुन, अर्जुन विक्रम और विजय का जो दे रखा है अनुपात दे रखा है, मान लीजिए बीस है, ये तीस है और ये पचास है, अनुपात में कुछ भी कुछ भी मान लीजिए कोई दिक्कत नहीं है। तो बोला उनके वेतन में पंद्रह परसेंट की वृद्धि की है, तो ए के वेतन पंद्रह परसेंट की वृद्धि करेंगे तो बीस का पंद्रह परसेंट हो जाएगा तीन, तो हो जाएगी तेईस। तीस में तीस में दस परसेंट की वृद्धि, तीस का दस परसेंट तीन, तो तीस और दस तैंतीस, और पचास में बीस परसेंट, पचास का बीस परसेंट हो जाएगा, पचास का बीस परसेंट हो जाएगा दस, तो पचास और दस साठ। तो देखिए तेईस तैंतीस और साठ किसी ऑप्शन में है, तेईस तैंतीस साठ, ऑप्शन बी। एक सौ चौदह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ से बोल रहा है दशमलव, दशमलव में व्यक्त करना है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन को दशमलव में व्यक्त करना है, तो परसेंट हटाएंगे तो हंड्रेड नीचे आएगा, तो दो अंकों पहले और लगा दीजिए, तो यहाँ पर zero point zero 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 one, zero zero one तो था ही, दो जीरो और लगा दीजिए, तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। एक सौ पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है ए और बी मिलकर, ए और बी मिलकर किसी काम को छः दिन में करते हैं, ए अकेला उसे दस दिन में पूरा करता है। तो यहाँ से देखिए इसका एलसीएम हो जाएगा तीस, छः पंचे तीस और दस तीन तीस। ए प्लस बी की जो इफिशियंसी है वो दोनों मिला के पाँच है, ए की तीन है, तो ए की अगर इसमें से घटा देंगे तीन, तो ती ए प्लस बी बराबर पाँच है, तो ए प्लस बी बराबर पाँच है, तो ए की अगर तीन घटा देंगे तो बी की निकल आएगी, बी बराबर आ जाएगी दो, तो बी की इफिशियंसी हमको पता लग गई दो। पूछ रहा है बी उस काम को कितने दिन में करेगा, काम है तीस, एक दिन में करता है दो, तो तीस कितने दिन करेगा, पंद्रह दिन में। तो सही आंसर हो जाएगा इसका पंद्रह दिन, ऑप्शन डी। एक सौ सोलह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बोल रहा है मोनिस एक निश्चित दूरी का दो तिहाई मतलब दो बटे तीन हिस्सा जो है वो चार किलोमीटर की रफ्तार से तय करता है और जो एक बटे तीन हिस्सा बचा है उसको पाँच किलोमीटर रफ्तार से तय करता है। टाइम कितना लग रहा है, एक घंटा चौबीस मिनट को क्या लिख सकते हैं, एक घंटा चौबीस बटे साठ। इसको चौबीस बटे साठ करेंगे यहाँ पे, क्योंकि साठ चौबीस मिनट को हम घंटे में बनाएंगे तो चौबीस बटे साठ करेंगे तो दो पंचे तो सात बटे पाँच। यहाँ इसको जब सॉल्व करेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा छः, छः किलोमीटर इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक आदमी एक औरत और एक लड़का, तो एक मैन और एक लेडीज़ और एक बॉय, इनका दे रखा है। ये दो दिन में करते हैं, ये तीन दिन में करते हैं, ये छः दिन में करते हैं। इनकी इफिशियंसी यहाँ से निकाल लीजिए तो टोटल वर्क हो जाएगा छः। मैन करेगा एक दिन में तीन, लेडीज़ करेगी एक दिन में दो और बच्चा करेगा एक दिन में एक काम। बोल रहा है इस काम का काम को काम इतना ही करना है, छः ही काम करना है और पूरा आधे दिन में काम को कंप्लीट करना है। तो अगर मान लीजिए आधे दिन में काम को कंप्लीट करना है, अगर एक बटे दो लाना है यहाँ पर तो नीचे बारह होना चाहिए। तो इफिशियंसी बारह बनानी है हमको। इफिशियंसी बारह बनाने के लिए एक आदमी, एक आदमी की इफिशियंसी तीन है, एक महिला उसकी दो हो गई, टोटल पाँच तो हो गई। अब कितने लड़के और लगाए जाएँ, तो बारह में से पाँच घटाइए तो इफिशियंसी हमें सात की अभी और ज़रूरत है। तो सात की इफिशियंसी पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, एक लड़के की इफिशियंसी एक है और सात इफिशियंसी चाहिए तो हमें सात लड़के और लगाने पड़ेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कितने लड़कों की आवश्यकता होगी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो लंबवृत्तीय बेलन जो दे रखे हैं उनकी त्रिज्याएं जो हैं आर वन और are to बराबर दे रखा है पाँच बटे दो और एच वन और एच टू दे रखा है सात बटे पाँच। तो इनका जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल मतलब two pi R one H one और two pi R two H two ये बताना। तो यहाँ टू पाई से टू पाई कट गया, आर वन बटे are to देखिए कितना दे रखा है पाँच बटे दो और एच वन बटे एच टू दे रखा है सात बटे पाँच। इस पाँच से ये कट जाएगा तो आ जाएगा सात बटे दो, तो सेवन इस टू टू। देखिए किस ऑप्शन में, seven is to two option B में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि आज शनिवार है तो इकहत्तर दिन के बाद, तो इकहत्तर बटे यहाँ सात का भाग देंगे तो हो जाएगा एक शेष बच रहा है, एक और एक प्लस वो हो रहा है प्लस और डेज बच रहा है। तो यहाँ से अगर आज शनिवार है तो इकहत्तरवां दिन, इकहत्तरवां दिन होगा रविवार, लेकिन इकहत्तरवें दिन के बाद पूछा है तो रविवार के बाद कौन सा दिन आएगा, सोमवार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक सौ बीस का ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ बोल रहा है एक त्रिभुज ए बी सी में, एक त्रिभुज जो ए बी सी है इसमें कोण ए का, कोण ए का समद्विभाजक डी, तो बी डी है तीन और दो, और क्या दे रखा है, और दे रखा है ए बी बराबर छः, तो पूछा क्या है ए सी बराबर, तो यहाँ से देखिए ए बी अपॉन तीन बराबर हो जाएगा ए सी अपॉन टू, तो ए सी हमको निकालनी है, ए बी दे रखी है छः बटे तीन बराबर हो जाएगा ए सी बटे तो तीन दूनी छः, तो ए सी बराबर दो दूना चार, तो ए सी बराबर आ जाएगा चार, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। एक सौ इक्कीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, x square plus one upon x square equal to दे रखा है तेईस, और एक्स जो बड़ा है जीरो से, तो x plus one upon x की वैल्यू बतानी है। यहाँ से देखिए क्या करेंगे, x square plus one upon x square बराबर दे रखा है तेईस, तो दोनों तरफ दो ऐड कर देंगे, तो दो इधर ऐड करेंगे, दो इधर ऐड कर देंगे। जब दोनों तरफ दो ऐड करेंगे तो यहाँ देखिए ये बन जाएगा x plus one upon x का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बराबर दे रखा है पच्चीस, तो x plus one upon x दोनों तरफ रूट ले लेंगे, तो दो रूट लेंगे तो इधर से ये स्क्वायर खत्म हो जाएगा, इधर रूट लगाएंगे तो हो जाएगा पाँच, तो इसका सही आंसर आ जाएगा x plus one upon x equal to five, option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोला निम्नलिखित को हल करिए, cos square theta minus one comma cot square theta plus one, और उसके बाद दे रखा है प्लस वन, तो यहाँ से देखिए थीटा की अगर वैल्यू फोर्टी फाइव ले लेंगे तो कॉस थीटा की वैल्यू होती है फोर्टी फाइव में one upon root two, one upon root two का स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन टू माइनस का one, cot square cot forty five की वैल्यू होती है वन, तो वन का स्क्वायर वन प्लस वन, उसके बाद दे रखा है प्लस वन, तो यहाँ से करेंगे तो वन बाई टू में से माइनस वन बाई टू, तो माइनस वन बाई टू बचेगा और ऊपर हो जाएगा दो और फिर प्लस वन, तो दो से इसको काटेंगे तो minus one plus one, minus one plus one equal to हो जाएगा जीरो, तो इसका सही आंसर आ जाएगा जीरो। एक सौ तेईस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एक सौ चौबीस नंबर देखते हैं, एक सौ चौबीस नंबर देखते हैं, A plus B plus A, B और सी का मानक विचलन टी दे रखा है, तो A plus six, B plus six और सी प्लस सिक्स का मानक विचलन क्या होगा, तो इसका सही आंसर होगा मेरे हिसाब से ऑप्शन ए। अगर इसमें कुछ आपको डाउट लग रहा है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट करिए, मेरे हिसाब से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, जो A plus six, B plus six और सी प्लस सिक्स का, क्योंकि जब उसका डी निकालते हैं, डी निकालते हैं तो इनका जो एवरेज आएगा वो दोनों का सबका बराबर आ जाएगा, तो जब इनका अंडर रूट निकालेंगे तो जो इसका रूट आएगा वही इन सब का रूट आएगा, जो मानक विचलन निकालने का तरीका होता है। तो मेरे हिसाब से इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है A x square plus B x plus C का मूल अल्फा और बीटा है, तो द्विघात समीकरण में एक जिसका मूल एक बटे अल्फा और एक बटे बीटा है, निम्नलिखित में से कौन सा होगा। तो ये चार ऑप्शंस हैं, इनमें से सही आंसर होगा, सही आंसर देखते हैं क्या होगा, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा C x square plus B x plus A, option D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, C x square plus B x plus A इसका सही आंसर हो जाएगा। इसी के साथ पच्चीस क्वेश्चन समाप्त हुए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this video.